बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आपका आइस क्यूब एजुकेशन ग्रुप पे। और हम आज बात करने वाले हैं, जिसमें जनरली पिछले क्लास में बात कर चुके हैं नील्स बोर के एटॉमिक मॉडल, नील्स बोर के एटॉमिक मॉडल में क्या क्या खामियां थी और जितने वैज्ञानिक शुरू से आए हैं वो किन्होंने जि-, जितने मिल के जो कई प्रकार के आयाम, कई प्रकार के सिद्धांत प्रस्तुत किए, लेकिन अभी तक यह स्पष्ट नहीं हो पाया कि इलेक्ट्रॉन की एग्जैक्ट स्थिति क्या है, इलेक्ट्रॉन की कहाँ, इलेक्ट्रॉन कहाँ मिल सकता है, और इलेक्ट्रॉन की कोणीय संवेग की बात नहीं हो पाई, इलेक्ट्रॉन की स्थिति की बात नहीं हो पाई, इलेक्ट्रॉन के जितने मूलभूत गुण थे कुछ गुणों का पता कर पाए, लेकिन जो इलेक्ट्रॉन की स्थिति और इलेक्ट्रॉन की संवेग, संवेग के बारे में नहीं बता पाए। अब याद रखना कि इलेक्ट्रॉन की, चूंकि इलेक्ट्रॉन की एग्जैक्ट स्थिति तो अभी तक पता नहीं हो पाई है, लेकिन हाँ एक थ्यू, एक नंबर है जिसका नाम है Quantum number. Quantum number की सहायता से हम इलेक्ट्रॉन की कहीं पाए जाने के अधिकतम संभावित स्थान को हम देख सकते हैं। तो आज हम पढ़ने वाले Quantum number के बारे में, और याद रखना टॉपिक बहुत टफ है, जनरली इतना क्लियर आपको कहीं नहीं मिलेगा जितना क्लियर मैं चीजों को कर रहा हूँ। चलिए आप बहुत आराम से चीजों को समझने का प्रयास कीजिए और आप इसे चुटकी में समझ सकते हैं। चलिए तो टॉपिक क्या है, Quantum number. अब Quantum number को समझने के लिए हम लोग देखेंगे सबसे पहले श्रोडिंजर इक्वेशन। चलिए तो सबसे पहले क्या देखेंगे हम लोग, श्रोडिंजर इक्वेशन, समीकरण। याद रखना इसे कहा जाता है पूरे केमिस्ट्री का सबसे टफ इक्वेशन। ठीक है, है क्या आपको कुछ भी इसमें याद नहीं रखना, बस आपको जो चीजें बताऊंगा बस उतना आपको याद रखना है। देखिए श्रोडिंजर इक्वेशन क्या है, अगर समझने की बात करूं तो मैं आपको बता दूं, एक इक्वेशन में बोलता हूं, आप बोलिए मेरे साथ, बोलिए डी स्क्वायर जाई बटा D X square plus D square जाई बटा D Y square plus D square जाई बटा डी जेड स्क्वायर प्लस आठ pi square M square E minus V बराबर जीरो। आप देख पा रहे हैं ये इक्वेशन है। इस इक्वेशन को कहते हैं श्रोडिंजर इक्वेशन। क्यों? सबसे पहले श्रोडिंजर दिए थे और इस इक्वेशन को जब सॉल्व किया गया, फिर से देखिए आपको याद भी हो सकता है इक्वेशन, लेकिन मुझे नहीं लगता आपको याद करने की आवश्यकता है। जनरली इसमें इंपॉर्टेंट पार्ट इतना है। देखिए D square जाई, D square जाई, D square जाई सब में सेम है, D X square, D Y square, D Z square. जब इसे सॉल्व किया गया तो याद रखना है कि याद रखना है, याद रखना है, ये चीजें आपको याद हो जाएगी, याद मत रखे, याद हो जाएगा। साइड में ही मैं बताता हूँ, याद हो जाएगा। चलिए D x square, D y square, D Z square को अगर देखा जाए जनरली तो याद रखना आपको दिख रहा है D x square, D y square, D Z square. तो यहाँ से याद रखना ये बताया जा रहा है कि इलेक्ट्रॉन एक्स एक्सिस में भी होगा, इलेक्ट्रॉन वाई एक्सिस में भी होगा, इलेक्ट्रॉन जेड एक्सिस, समझते हैं, X axis, Y axis, Z axis. याद रखना इलेक्ट्रॉन जेड एक्सिस में भी होगा, मतलब इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना तीन निर्देशांक में है, तीन एक्सिस में है, तीन अक्ष में है। अब समझें इस बात को, इसका मतलब जब इसे सॉल्व किया गया तो एक नंबर यहाँ से प्राप्त हुआ, जब इसे सॉल्व किया गया तो एक नंबर यहाँ से प्राप्त हुआ, जब इसे सॉल्व किया गया तो एक नंबर यहाँ से प्राप्त हुआ। जो नंबर प्राप्त हुआ, चूंकि इलेक्ट्रॉन छोटा कण है और याद रखना छोटे कणों के अध्ययन को क्वांटम कहते हैं, इसलिए इस नंबर को कहा गया Quantum number. इसे क्या कहा गया? Quantum number. अब सवाल है Quantum number क्या तीन है? नहीं, Quantum number चार है। तीन यहाँ से अगर पूछा जाए कि श्रोडिंजर इक्वेशन से कितने Quantum number प्राप्त होते हैं तो तीन। और याद रखना ऐसा नहीं कि श्रोडिंजर का सिर्फ इक्वेशन है, जो Quantum number के जो देने वाले Quantum number की व्याख्या करने वाले अलग अलग साइंटिस्ट है। अब श्रोडिंजर की इक्वेशन से ही सबसे पहली बार इसमें जाई क्या है, तो जाई याद रखना है, जाई का अगर आप मोड वैल्यू निकालते हैं उसका स्क्वायर करते हैं तो ये पता, ये बताता है इलेक्ट्रॉन की अधिकतम पाए जाने की संभावना। जैसे समझिए मोदी जी कहाँ मिलेंगे जनरली, दिल्ली में अधिकतम पाए जाने की संभावना उनकी है। मैं कहाँ मिलूंगा? अपने घर में। घोड़ा कहाँ मिलेगा? जनरली अस्तबल में। तो याद रखना सबकी एक जगह पाए जाने की संभावना। अगर मैं कहूँ मुझे कोई फोन करे कहाँ हो, मैं कहूँ बेड पे हूँ, वो आया मुझसे मिलने, हो सकता है बेड पर आया मुझे मिलने, हो सकता है मैं उठ के कहीं चला जाऊँ, कहाँ हूँ अभी घर में हूँ, हो सकता है वो आया मुझसे मिलने, हो सकता है मैं कहीं उठ के चला जाऊँ। तो अधिकतम पाए जाने की संभावना, मुझे से अगर किसी को मिलना होगा तो कहाँ आएगा? मेरे घर पे आएगा, क्योंकि उसे लगता है जनरली अगर कम्युनिकेशन कुछ ना हो तो उसे लगता है कि हम मुझसे अधिक मिला, मुझसे मिलने के लिए उसे कहाँ आना पड़ेगा, मेरे घर पे आना पड़ेगा। समझें इस बात को, घर से निकलते हैं कुछ दूर चलते ही, ठीक है, तो मान लीजिए मेरे घर पे आएगा, क्यों? क्योंकि मुझे अधिकतम पाए जाने की संभावना कहाँ है, मेरे घर पे। उसी प्रकार इलेक्ट्रॉन की अधिकतम पाए जाने की संभावना कैसे पता चलता है, जाई मोड स्क्वायर से पता चलता है। तो इसे कहते हैं, याद रखना है, इलेक्ट्रॉन की अधिकतम पाए जाने की संभावना, इलेक्ट्रॉन की मैक्सिमम पाए जाने की संभावना, इलेक्ट्रॉन के मैक्सिमम पाए जाने की संभावना याद रखना है जो है इलेक्ट्रॉन कहाँ पाई जाती है, वो जो स्थान है, जो स्थान है थ्री डी स्थान है, और उसे ही कहा गया ऑर्बिटल। क्या कहा गया उसे? ऑर्बिटल। इसे हिंदी में कहते हैं उपकक्षक।
इस बात को याद रखना है। तो मतलब श्रोडिंजर इक्वेशन से पता चलता है। और सबसे पहले इतना बड़ा खोज था कि देखिए इलेक्ट्रॉन के बारे में सब कंफ्यूज थे अभी, और पहली बार श्रोडिंजर इस बात को बताएं, इसीलिए सन 1933 ईस्वी में, सन 1933 ईस्वी में श्रोडिंजर को नोबेल प्राइज दिया गया। याद रखना, नोबेल प्राइज दिया गया, इस बात को याद रखना है। चीजें समझ पा रहे हैं आप? बहुत आसान है चीजें श्रोडिंजर इक्वेशन, और इसी से पता चलता है कितने Quantum number के बारे में, तो तीन Quantum number, और बाद में याद रखना है चौथा Quantum number आता है जिसे कहते हैं, अगर देखा जाए तो इसे कहा जाता है प्रधान Quantum number, इसे द्विगांशिक Quantum number, इसे चुंबकीय Quantum number, और चौथा Quantum number है जिसे कहते हैं चक्रीय Quantum number. ये हमारा हो गया Quantum number. अब हम लोग Quantum number पढ़ेंगे और इस Quantum number को अगर पढ़ लेते हैं तो यहाँ से पता चलता है, याद रखना है, अगर, अगर आपसे पूछा जाए कि Quantum number क्या है तो Quantum number याद रखना है, Quantum number क्या है तो Quantum number एक याद रखना कितने हैं, टोटल चार है। अगर आपसे जनरली सवाल यही आता है परीक्षा में Quantum number है कितने, तो श्रोडिंजर इक्वेशन से चार क्वांटम, तीन Quantum number का पता चलता है, लेकिन एक और Quantum number है, प्रथम Quantum number को एन से सूचित करते हैं, दूसरे Quantum number को एल से, तीसरे एम से, और चौथा है जिसे कहते हैं एस से। तो चारों का नाम देखेंगे तो Quantum number कितने हो गए, चार। और इसी चारों Quantum number के एक्सप्लेनेशन से जनरली पता चलता है कि इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग क्या होगा, इलेक्ट्रॉन की मैक्सिमम पाए जाने की संभावना क्या होगी, इलेक्ट्रॉन के जितनी गुण मूल बातें हैं, परमाणु की जो मूल बातें हैं, सबका पता चलता है। इसीलिए Quantum number का अध्ययन करना बहुत जरूरी है। चलिए तो हम लोग इस क्लास में देख लेते हैं प्रधान Quantum number, ठीक है। प्रधान Quantum number नहीं, जनरली हम इस क्लास में देख लेते हैं Quantum number का जो आ, मामला है, दायरा है, उसको हम देख लेते हैं। और अगले क्लास से हम लोग एक एक क्लास में, चूंकि आप कंफ्यूज ना करें इसीलिए एक क्लास में हम देखेंगे प्रधान Quantum number, फिर एक क्लास में देखेंगे द्विगांशिक Quantum number, फिर एक क्लास में देखेंगे चुंबकीय Quantum number, फिर एक, एक क्लास में देखेंगे स्पिन Quantum number. और जब Quantum number पढ़ लेंगे तो इससे रिलेटेड हम बात को देखेंगे पॉली अपवर्जन का सिद्धांत, उसके बाद हुंड, हुंड का रूल या हुंड की बहुलता का नियम। इस बात को देखने के बाद क्वेश्चन पूछा जाता है कि अपवर्जन का सिद्धांत किसका है, तो पॉली का। बहुलता का रूल किसका है, हुंड का। और उसी के आधार पर हमारा एटॉमिक स्ट्रक्चर पूरा कंप्लीट हो जाएगा। फिर इंडिया में होने वाले जितने भी एग्जाम है आप उसका क्वेश्चन उठा के देखें, आप सॉल्व करने की स्थिति में आ चुके होंगे। चलिए तो हम लोग देख लेते हैं। श्रोडिंजर की इक्वेशन से तीन Quantum number का पता चला और चौथा quantum number spin quantum number है। चलिए अब हम देखते हैं Quantum number. तो इंपॉर्टेंट बात है क्या, चलिए देख लेते हैं Quantum number क्या है। कोई पूछे अगर Quantum number, तो Quantum number कितने हैं, तो सबसे पहली बात यही सवाल आता है कि Quantum number कितने, Quantum number है चार। एक इंपॉर्टेंट सवाल आपका यहीं से क्लियर हो जाता है। अब चार Quantum number है तो कौन कौन से है, तो देख लेते हैं। सबसे पहला Quantum number देख लीजिए क्या है। तो सबसे पहला Quantum number जिसे कहते हैं प्रधान Quantum number, प्रधान क्वांटम संख्या। दूसरा Quantum number है जिसे कहते हैं द्विगांशी क्वांटम संख्या। तीसरा Quantum number है जिसे कहते हैं चुंबकीय Quantum number, चुंबकीय Quantum number. और चौथा Quantum number है जिसे कहते हैं चक्रीय Quantum number. अब देखिए प्रधान Quantum number को अंग्रेजी में कहते हैं principal quantum number, principal quantum number. द्विगांशी Quantum number को कहते हैं azimuthal, azimuthal quantum number. English आपको याद होना चाहिए इसका। चुंबकीय को कहते हैं magnetic quantum number, magnetic quantum number. और चक्रीय को कहते हैं स्पिन Quantum number. देख लेते हैं principal quantum number, azimuthal quantum number, magnetic quantum number और स्पिन Quantum number. अब याद रखना, अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि प्रिंसिपल Quantum number को सूचित किससे करते हैं, एन से, एजीमुथल को किससे, एल से, मैग्नेटिक को किससे, एम से, और स्पिन को किससे, एस से। इस बात को याद रखना है। अब आपको एक बात और बता दूं जहां से एग्जाम में सवाल बनते हैं, प्रिंसिपल Quantum number क्या दिखाता है, तो प्रिंसिपल Quantum number दिखाता है साइज को। द्विगांशी Quantum number, अच्छा द्विगांशी Quantum number को याद रखना है एंगुलर मोमेंटम Quantum number भी कहते हैं। इस बात को आप अलग से याद कर लीजिए, क्या कहते हैं इसे, एंगुलर मोमेंटम Quantum number. अगर क्वेश्चन पूछे जाए कि कोणीय संवेग Quantum number किसे कहते हैं, द्विगांशी Quantum number को, सारे एग्जाम में सवाल आ सकते हैं। अब साइज हो गया, द्विगांशी Quantum number क्या दिखाता है, यह दिखाता है शेप को, शेप को, शेप को, ठीक है। चुंबकीय Quantum number क्या दिखाता है, तो याद रखना, देखिए साइज हो गया, शेप हो गया, और चुंबकीय Quantum number से मैक्सिमम सवाल आते हैं। और यह दिखाता है, इसको मैं अलग कलर से लिखता हूँ, यह दिखाता है, यह दिखाता है अभिविन्यास को, ओरिएंटेशन को। आप डायरेक्ट याद कर लीजिए, चुंबकीय Quantum number अभिविन्यास, कक्षकों की अभिविन्यास को दिखाता है, कक्षकों की अभिविन्यास, अभिविन्यास, रट जाइए अभिविन्यास, ओरिएंटेशन। देखिए ये दिखाएगा घर कितना बड़ा है, ये दिखाएगा घर का शेप कैसा है, वर्गाकार आयताकार कैसा है, और अभिविन्यास दिखाएगा किस दिशा में मुड़ा हुआ है, किस एक्सिस पर है, एक्स एक्सिस पर, वाई एक्सिस पर, जेड एक्सिस पर, इस टाइप से क्या बताएगा चुंबकीय Quantum number. और यह दिखाता है स्पिन, वो किस दिशा में घूम रहा है, क्लॉकवाइज की एंटी क्लॉकवाइज, यह दिखाएगा चक्रीय Quantum number. अब एक बात और बताऊं, इसी Quantum number से पता हो जाता है, जो अगली क्लास में अप्लाई करने वाले, इसी Quantum number से पता चल चल जाता है कि कोई भी एटम है तो कोई भी एटम की सबसे जो ऊपरी भाग जनरली जो सबसे बड़ा जिसमें इलेक्ट्रॉन चक्कर काटता है उसे कहते हैं ऑर्बिट।
किसी एटम में क्या होता है? ऑर्बिट, और ऑर्बिट को ही क्या कहते हैं? सेल, याद रखना है। ऑर्बिट को क्या कहते हैं? सेल, याद कर लीजिए। किसी एटम में क्या होता है? ऑर्बिट, ऑर्बिट को क्या कहते हैं? सेल, और ऑर्बिट के अंदर होता है जिसे कहते हैं सब ऑर्बिट, सब ऑर्बिट, और इसी सब ऑर्बिट को कहते हैं सब सेल, और इसके अंदर होता है याद रखना ऑर्बिटल। ठीक है, देखिए इसे कहते हैं हिंदी में कक्षा, इसे कहते हैं उपकक्षा, और इसे कहते हैं कक्षक। तो जितने भी Quantum number है, जैसे देख लीजिए प्रधान Quantum number, इसका रिलेशन किससे होगा? एक नंबर, देखिए एक का रिलेशन एक से मैं लिख देता हूं। प्रधान Quantum number का रिलेशन ऑर्बिट से, द्विगांशी Quantum number का सब ऑर्बिट से, सब सेल से, और चुंबकीय Quantum number का याद रखना जनरली मैं बता दूं अभिविन्यास ओरिएंटेशन से। अगर आप इस क्लास को नहीं देखते हैं, क्लास अगर नहीं समझते तो आगे आपको महसूस नहीं होगा, रट तो जाएंगे आपको महसूस नहीं होगा, इसलिए आपको ये समझना बहुत जरूरी है, आपको रट जाना है। अगर कोई भूल रहे हैं तो याद रखना एक आदमी का नाम याद रखना ओसो, orbit sub orbit orbital, orbit sub orbit orbital, orbit sub orbit orbital. और मुझे लगता है कि थोड़ा सा ट्रिक भी अभी गलत चीज है ओसो, आपको लगता है कि थोड़ा सा महसूस करना चाहिए। देखिए एक बड़ा सा बिल्डिंग है उसका नाम है ऑर्बिट, एक बड़ा सा बिल्डिंग उसका नाम क्या है? ऑर्बिट। बिल्डिंग के अंदर याद रखना है फ्लोर है, उस फ्लोर को क्या कहते हैं? उस फ्लोर को क्या कहते हैं? सब ऑर्बिट। और फ्लोर में क्या है? अंदर कमरा है, तो कमरा को क्या कहते हैं? ऑर्बिटल। पहले बचपन में हम लोग गिफ्ट जब देते थे, गिफ्ट तो किसी को उल्लू बनाने के लिए दोस्त वगैरह को जब गिफ्ट देते थे तो एक बड़ा सा कार्टून लेते थे, ऐसे कार्टून लिए, उस कार्टून में एक छोटा सा कार्टून और कार्टून में एक कार्टून, याद रखना जो सबसे ऊपर कार्टून उसे कहते हैं ऑर्बिट, उसके अंदर जो कार्टून उसे कहते हैं सब ऑर्बिट, और सबसे अंदर उसे कहते हैं ऑर्बिटल। इस बात को अगर आप याद कर लेते हैं, ऑर्बिट का रिलेशन किससे? प्रधान Quantum number से। द्विगांशु का याद रखना है, मतलब द्विगांशु जो Quantum number उसका रिलेशन किसका किससे होगा? सब सेल से। इस बात को अगर आप समझ जाते हैं तो आप Quantum number को बहुत बेहतरीन तरीके से समझ सकते हैं। और इसके लिए जो जिस भी लेवल का आपका तैयारी है, जिस भी लेवल का, मैं बार बार कह रहा हूँ, जिस भी लेवल का तैयारी आप कुछ भी भारत के किसी भी एग्जाम का तैयारी करो, आपको साइंस का कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आना तो जनरली ऐसे देखिए आपको चीजें समझ में आ जाएगी। अब हम अगले क्लास में हम बात करेंगे, जैसे प्रॉपर Quantum number पर चार क्लासेस आपको मिलेगी। पहला प्रधान Quantum number पर एक क्लास, छोटी छोटी क्लासें होगी। दूसरा द्विगांशी द्विगांशी Quantum number, तीसरा चुंबकीय Quantum number और चौथा चक्रीय Quantum number. और इसको कंप्लीट करने के बाद हम लोग समझेंगे पॉली अपवर्जन का सिद्धांत। और इसके बाद आप इलेक्ट्रॉन की एग्जैक्ट स्थिति तो नहीं, इलेक्ट्रॉन की कहीं पाए जाने की संभावना बता सकते हैं, ऑर्बिटल क्या होता है ये बता सकते हैं, और आपको लगभग परमाणु संरचना से बनने वाले सारे क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते हैं। चलिए तो मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद, जय भारत।